अए रशीत लंकापूरी के रहें आउँ आएकोटो इकनोटो सालो रशीत लंकापूरी जोनो तो जो लुठाचु है तो बोलाएको एकनोटो सालो रशीत बासी आच़वापूरी आए अप्रेस के शूड़ीया कि तो हता है गुरूर आहां बडी वाफ़दार है एक बार पांच में माले से दिजिदी है मेरी टपका के घरवार के सुखने आई पुदान अलो वे तो नाल मसा रहा है अरे मुझे बाहा है मेरे एक के पी जाने जाने जोड़े है अगलत थी ना अगलत से पड़दो करेदी अगलत रहा है एक स्टेज है साथे स्टेज के पोड़वाद के दो हो के में ड्रामे का इश्क करतों थेटर से में मना नहीं करकता हूँ आज हमने मेहमनी ड्रामा किया बड़े रसे के बाद जो है मेहमनी ड्रामा तीन साल के बाद तीन साल पहले में इश्क अपने सिन्वीजे में हमने ड्रामा किया था तीन साल के बाद आज बहुत अरसे के बाद मेहमनी ड्रामा हुआ लोगों ने बड़ा पसंद किया बहुत अच्छा आडिस्तों ने परफार्म किया कराची के बहुत अच्छे आडिस थैं, तस्टमाम के तपयम, सिकंदर सनम के साथपदे, شाबास सनम, रवफ लाला के बेटे, अब्डूलाला, अकरम सोनो बहुत सारे आडिस्ट हमारे सारी टीम तकरीबन कराची के थी बहुत अच्छा ड्रामा हुआ बड़ी महनत की आडिस्टों ने उमीदे इन्शाला आएंदा भी हम मेमनी ड्रामा करेंगे और मेमनी लोगों को ओडियंस को हैदराबाद स्टेज पर लेकर आएंगे ताएंगे हमारे ओडियंस में इजाफा हो और एक मेमनी ड्रामा भी शेहर में होने चाहिए असामालेकूम मैं हूँ अबडिलाला सन ओफ रौफ लाला और आज हम लोग मौझूद हैं हैदराबाद में मेरान आर्ट्स काउंसल में जहां पर सिंध फेस्टिबल हो रहा है और इसके अंदर ये ड्रामा पेश किया गया इसका नाम था धनी वेठोर सामने मेमनी ड्रामा था कॉमेडी प्लस सीरियस बहुत अच्छा ड्रामा था पब्लिक बहुत अच्छी आई थी उनको बहुत पसंद आया मेरी आप सबसे घुदारिश है इस फेस्टिबल को कामियाब बनाईए स्टेज शोज को देखने के लिए आईए महरान आर्ट्स काउंसल में बहतरीन रेनु को बहाल करेंगी तो आना ना भूलिएगा सिंद फेस्टिबल में और सबस्क्राइब कीजिए और देखते रहिए हैधराबाद ली इस और आज माजूद हूं मेरान आर्ट्स काउंसल हैधराबाद में आज यहां पर हमने एक ड्रामा मेमनी धनी वेटर सामड़े पेश किया पबलिक का बहुत प्यार मिला और हैधराबाद वालों का हमेशे की तरह बहुत प्यार पाया और हम मश्कूर हैधराबाद वालों के हैधराबाद न्यूस चैनल वालों के जिरों ने हमें हमेशे कवरिज दी हमारा इतना प्यार पाया और अपना प्यार दिया बहुत शुक् अब मैं हिदराबाद की अवाम से कहना चाहता हूँ कि अब आप लोगों के बगरागए हिदराबाद के सब्सक्राइब करा रहता है